अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अली है और tech bol chal की नई और फ्रेश एपिसोड में भाई हम आपको welcome कहते हैं। और आज की इस tech bol chal में हम लोकल Pakistan के अंदर जो कुछ IT शाइटी के इशू चल रहे हैं ना, उनको लेके ज़्यादा न्यूज़ कवर करेंगे। और Pakistan से कुछ रिसर्च भी सामने आ रही है जिसमें एप्पल यूज़र्स की जो है वो तादाद सामने बताई गई है। और इसी तरीके से Pakistan के अंदर ज़्यादा यूज़र किस प्राइस ब्रैकेट में प्रोडक्ट को बाय करता है, mobile phone को बाय करता है, सभी रिसर्च आज की वीडियो में इंटीग्रेट करने वाले हैं। और Oppo A77 को लेकर भी कुछ लीक्स आ रही हैं, A76 तो इतना चला नहीं है, लेकिन उसके साथ साथ ही ओप्पो अपना F21 Pro 5G Pakistan की मार्केट में लाने वाला है। इस तरह की बहुत सारी अपडेट आज की इस वीडियो में देंगे। और आपको कैसी लगती है हमारी tech bol chal वाली series, do let us in comment section. Video पसंद आती है लाइक भी कर सकते हैं। चैनल पर पहली बार है, मजीद इस तरह की वीडियोस लेना चाहते हैं और डिसाइड करना चाहते हैं ना कौन सा मोबाइल अच्छा है या कौन सा नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लें। अब मैं आपको ज़्यादा बोर नहीं करता, वीडियो शुरू करते हैं। वेल, दोस्तों, सबसे पहले tech bol chal की बात करते हैं तो ये IT industry से निकल कर आती है। हमने पिछले तीन साल में IT exports काफ़ी ज़्यादा की, बट जब से ये गवर्नमेंट आई है IT के ऊपर जो प्रोडक्ट्स इतनी लग्जरी नहीं भी हैं उनको भी बैन कर दिया गया है IT exports में जो यूज़ होती हैं। तो फिलहाल जो IT sector है वो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के साथ कुछ आर्गूमेंट्स कर रहा है, कुछ बहस मुबाहिसा हो रहा है कि भाई कुछ ऐसी प्रोडक्ट्स हैं जिनको लग्जरी नहीं कहा जा सकता, जो कि बहुत ज़रूरी हैं हमारी IT exports को इंक्रीज़ करने के लिए, और उस पर टैक्सेस को कम कर दिया जाए। जैसे कि लास्ट tech bol chal में हमने कवर किया था कि laptop is necessary product because laptop होगा तो काम हो सकेगा, कंप्यूटर एक्सेसरीज हैं। इसी तरीके से और बहुत सारी टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर्स में प्रोडक्ट्स आती हैं जिनके ऊपर जो IT sector है, IT industry है, वो IT telecommunication वाली जो हमारी मिनिस्ट्री है उससे जो है ना वो आर्गूमेंट्स कर रही है और मज़ीद कोशिशें कर रही है जिस पर इन IT products के ऊपर जो है वो बैन उठाया जाए इंपोर्टेड प्रोडक्ट्स के ऊपर, और साथ के साथ टैक्स की कुछ रिलैक्सेशन दी जाए। और ये हम लोग को लगता है कि काफ़ी हद तक ये कामयाब भी हो जाएंगे। और ये जो आजकल चल रहा है ना सीन के प्रोडक्ट्स IT वाली जो है ना वो महंगी हो रही है, ऑल्दो डॉलर के रेट की वजह से तो महंगी होंगी, लेकिन जो टैक्सेस हैं उनमें कहीं ना कहीं रिलैक्सेशन जो है वो इन मामलात से आती हुई नज़र आती है। वेल, दोस्तों, बहुत सारे रूमर्स ये थे कि ये वाली जो गवर्नमेंट है P M L N की, ये PayPal को Pakistan में ले आएगी, लेकिन फ़िलहाल झंडी करा दी है PayPal ने, क्योंकि ये पहले भी 2015-16 से भी ये चीज़ चल रही है। फ्रीलांसर्स ने बहुत ज़्यादा पुश किया हुआ है कि PayPal को Pakistan में लाया जाए, क्योंकि एक ऐसा ऑनलाइन सिस्टम है जिसको मतलब पूरी दुनिया जो है वो यूज़ कर रही है। फ़िलहाल Pakistan जो है वो उसको यूज़ करने में नहीं आ रहा। तो यहाँ बताया जा रहा है कि फ़िलहाल PayPal के साथ अभी बातचीत चल रही है, PayPal अभी Pakistan में नहीं आ रहा। और इसी तरीके से हम लोगों ने बहुत सारे जो हैं ट्वीट देखे हैं, जैसा कि हशाम सरवर हमारे कोलीग हैं, काम करते हैं फ्रीलांसिंग का, उन्होंने एक ट्वीट किया था जो कि ट्रेंड सेट आउट हो गया था पहले कि PayPal को Pakistan में आना चाहिए, और जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रेंड बना था। और यहाँ पर यह भी बताया जाता है कि Pakistan जो है ना वो IT exports में ये जो फ्रीलांसिंग एक्सपोर्ट्स है, इसमें दुनिया के चौथे नंबर पर आता है। और PayPal एक ऐसा जो पेमेंट सिस्टम है फ्रीलांसिंग के लिए यूज़ होता है, जो कि एक फ्रीलांसर के लिए बहुत मायने रखता है। लेकिन PayPal ने जब पहले भी पाकिस्तान में आया था, PayPal ने स्टेट बैंक की जब पॉलिसीज़ देखी थी, हमारी स्टेट स्टेट बैंक की जो आ, कुछ पेमेंट पॉलिसीज़ देखी थी, उस पर कुछ रिजर्वेशन थी PayPal को। PayPal इस सिस्टम के साथ तो चलना नहीं चाहता। तो अगर PayPal को गवर्नमेंट को या पाकिस्तानी गवर्नमेंट कोई भी आती है, उसको PayPal को पाकिस्तान में लाना है, सबसे पहले अपना बैंकिंग सिस्टम जो है वो देखना पड़ेगा। और ऐसे बड़े टेक जायंट्स को लाने के लिए आपको उनकी टर्म्स एंड कंडीशन पर भी कुछ ना कुछ काम करना पड़ता है, कुछ अपनी भी मनवानी पड़ती है। फिलहाल कुछ रिजर्वेशन है स्टेट बैंक के साथ PayPal को, जब तक ये सॉर्ट आउट नहीं होंगी तब तक PayPal पाकिस्तान में नहीं आएगा। और इस साल तो हम उम्मीद कर ही नहीं सकते, क्योंकि अभी फ़िलहाल तो हमारी गवर्नमेंट की जो हमारे पॉलिटिकल इश्यूज़ की वजह से ही बड़ी कंपनीज तो फिलहाल पाकिस्तान में इन्वेस्ट करने को तैयार नहीं है। तो let's see क्या बनता है। हशाम भाई हम आपके साथ हैं, नेक्स्ट टाइम आप हमें भी साथ लेके चलें चलेंगे इंशाल्लाह। और जहां भाई PayPal की बात चलती है वहां पर और बड़े बड़े टेक जायंट्स की भी पाकिस्तान की मार्केट में बात चलती है और बड़े अरसे से चल रही है, खासकर facebook को लेके कि facebook पाकिस्तान में अपना ऑफिशियल सेटअप जो है, facebook जैसे और भी जो जैसे यूट्यूब को भी पुश किया गया था पिछली गवर्नमेंट में, facebook जो है अपना पाकिस्तान में ऑफिस बना चुका है। तो भाई ये वाली फेक न्यूज़ है फिलहाल। यहाँ एफ आई ए डायरेक्टर ने इस चीज़ को रिजेक्ट कर दिया। फिलहाल facebook के ऑफिशियल्स के साथ पाकिस्तान की जो एफ आई ए है उसकी बात चल रही है और एफ आई ए के कुछ रिजर्वेशन है कि वो ये चाहते हैं कि कुछ जो हमें जो अकाउंट्स हैं या मतलब जो डाटा है उस पर एक्सेस चाहिए, जिसमें हम लोग जो है वो टेररिज्म को नोटिस कर सकें, जिसमें कुछ चाइल्ड पोर्नोग्राफी और इस टाइप के बहुत सारे मामलात हैं। खैर पाकिस्तान एक ऐसा कंट्री है जहाँ पर रिजर्वेशंस बहुत सारी होती हैं, खास करके टेररिज्म को लेकर, क्योंकि हमारा इम्पैक्ट बहुत बुरा बनाया हुआ है जो हमारे आ, बाकी मुल्कों के आगे, लेकिन ऐसा है नहीं। पाकिस्तान जैसा मुल्क पूरी दुनिया में नहीं है, जितने खामोश, जितने मिलनसार हमारी कौम है, कोई भी कौम नहीं है। तो यहाँ फ़िलहाल एफ आई ए डायरेक्टर ने ये चीज़ मीटिंग में जो है वो जाहिर की है कि जुलाई में दोबारा मीटिंग की जाएगी, उसके बाद facebook जो है वो बताएगा कि ऑफिशियल अपना जो ऑफिस है पाकिस्तान में ला रहा है कि नहीं ला रहा है। इससे पहले भी जो पिछली गवर्नमेंट थी पी टी आई की, फवाद चौधरी साहब ने भी ये चीज़ बताई थी कि हम लोग facebook को पुश कर रहे हैं, लेकिन हमारी रिजर्वेशन यही है कि हमें जो है अकाउंट्स का डाटा का कुछ एक्सेस चाहिए होगा जिसमें हम लोग टेररिज्म को कंट्रोल कर सकें, जिसमें हम चाइल्ड पोर्नोग्राफी है, जिसमें कोई वल्गर और कंटेंट जो है वो अपलोड किया जाता है जो कि हमारे कल्चर के हिसाब से नहीं है। ऐसे जो है आ, कुछ इंप्लीमेंट्स तक हमें एक्सेस चाहिए जिस पर facebook कुछ चीज़ों पर मानता है, कुछ चीज़ों पर नहीं मांगता। तो फिलहाल मार्क भाई को कहूँगा कि भाई facebook मान जाओ पाकिस्तान के अंदर अगर बिजनेस करना है, वरना होगा क्या कि facebook के यूज़र जो हैं यहाँ पर नहीं रहेंगे, बैन हो जाओगे। तो बैन होना हल नहीं है, बेहतर यही है कि बिज़नेस दो और बिज़नेस लो, लेकिन हमारी जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ हैं उनको फॉलो करना पड़ेगा। और भाई यहाँ पर एक रिपोर्ट सामने आई है, ये जो आ, हमारे यहाँ पर एक कल्चर है कि मैं तो होंडा ही लैसा और इसी तरीके से mobile phone में कल्चर है, मैं तो iPhone ही लूँगा। एक रिपोर्ट सामने आई है जहां पर बताया जा रहा है कि पाकिस्तान में सिर्फ सिक्स परसेंट आई ओ एस यूज़र है, iPhone यूज़र है। और ये जो रिपोर्ट है ये कुछ mobile operating system market share Pakistan इस टाइप की कुछ रिपोर्ट्स हैं जहाँ पर स्टैट काउंटर ये शेयर करता है कि फिलहाल पाकिस्तान में ऑनलाइन ट्रैक किया जाता है तो स्टैटिक सामने आते हैं कि जहाँ पर छः परसेंट पाकिस्तान के अंदर स्मार्टफोन यूज़र है वो आईओएस डिवाइस यूज़ कर रहा है, मतलब एप्पल की डिवाइस यूज़ कर रहा है, और अनसरप्राइजिंगली तिरानवे परसेंट एंड्रॉयड डिवाइसेस के यूज़र हैं और पॉइंट एटी थ्री परसेंट ऐसे कुछ लोग हैं जो कि काई ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो यूज़ कर रहे हैं। भाई इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि एप्पल के जो ऑफिशियल फ़ोन जो हर साल नए आते हैं ना पाकिस्तान के अंदर, एक तो वैसे वो लाखों में होते हैं, दो ढाई लाख रुपए के होते हैं, और पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने इतना टैक्स लगा दिया है कि आम यूज़र की तो एक्सेसिबिलिटी आईओएस की रही नहीं है। आईओएस रखना है तो तीन चार लाख रुपए पॉकेट में रखना पड़ता है, और जब तीन चार लाख लगाया जाता है तो और एक्सपेक्टेशन और होती हैं, होता कुछ है। तो एक तो टैक्सेस के मामलात की वजह से यहाँ पर इतना यूज़र नहीं है, और दूसरी चीज़ ये है कि हमारे यहाँ पर लोग जो हैं वो नए नए smartphones पर ज़्यादातर शिफ्ट हो रहे होते हैं। तो Android is easy to use, no doubt iOS बहुत सिंपल है, लेकिन आईओएस को समझना, डाटा कन्वर्ट करना, इन मामलात की वजह से हमारे यहाँ के लोग जो है ना वो एंड्रॉयड पे ही रहते हैं। और वैसे भी एंड्रॉयड smartphones की बात करते हैं तो भाई दस हज़ार रुपये से लेके ऑनवर्ड्स दो ढाई लाख रुपये तक आ, सारी वैरायटी अवेलेबल होती है। यही वो रीज़न है कि आईओएस का यूज़र इतना बन नहीं पाया और एंड्रॉयड का यूज़र पाकिस्तान की मार्केट में ज़्यादा है। और इंडिया की मार्केट को भी देखा जाए तो कोई ज़्यादा नंबर्स चेंज नहीं होंगे, बस कुछ दस पंद्रह परसेंट का ही डिफरेंस होगा, वहाँ की भी सेम मार्केट है। तो एंड्रॉयड यूज़र्स तुम जीत गए हो तिरानवे परसेंट से, लेकिन अच्छी बात यह है कि हम लोग को चाहिए कि अब आहिस्ता आहिस्ता हम लोग जो है वो नए वेंचर्स को भी जो करें, और गवर्नमेंट को भी चाहिए कि जो लोकल टैक्सेस हैं ना इनको थोड़ा सा कम कर दिया जाए ताकि हम लोग भी अच्छी चीज़ें जो है ना वो यूज़ करके देखें, एक्सपीरियंस करें और उनके लिए काम भी करें। और IT exports की बात हुई है तो फिर आईओएस की बहुत सारी ऐसी प्रोडक्ट्स हैं जो हम लोग बना सकते हैं, तो let's see क्या बनता है इन फ्यूचर। पर ये रिपोर्ट थी। अब भाई बहुत बोर कर दिया आप लोगों को मैंने ये IT वाली न्यूज़ और facebook वाली न्यूज़ से। वैसे टाइम स्टैम्प अवेलेबल होती है डायरेक्टली, अगर आप किसी न्यूज़ में इंटरेस्टेड हो तो उसमें आप देख सकते हैं। ये वाली tech bol chal निकल कर आती है ओप्पो की तरफ से। पहले तो भाई ओप्पो अपना F twenty one Pro five G जो है पाकिस्तान की मार्केट में तीन या चार जून को लॉन्च कर देगा। प्राइस के बारे में लीक ये आ रही है कि भाई ये कुछ साठ हज़ार से ऊपर वाला फ़ोन होने वाला है। याद रखिएगा कि ये एमोलेड पैनल होगा बट सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट होने वाला है। अब बाकी स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव जी के साथ आएगा। प्राइस मैंने लीक करनी थी और आपका ओपिनियन लेना था, क्या Oppo F twenty one Pro पर आप इतने पैसे इन्वेस्ट करना चाहेंगे कि नहीं करना चाहेंगे? अपनी राय कमेंट सेक्शन में इसलिए शेयर कीजिएगा ताकि ब्रांड तक डायरेक्ट आपका रिस्पांस चला जाए कि भाई लोग क्या सोचते हैं ओप्पो के बारे में। उसके साथ साथ ही ओप्पो की तरफ से इंटरनेशनल मार्केट में ये न्यूज़ आ रही है कि ओप्पो ए सेवेंटी सिक्स का सक्सेसर जो ओप्पो ए सेवेंटी सेवन होने वाला है उसका हार्डवेयर गीक बेंच पर लीक हो गया और गीक बेंच स्कोर्स भी सामने आ चुके हैं। हार्डवेयर के बारे में बताया जा रहा है कि यहाँ पर डायमेंसिटी एट टेन फाइव जी वाला हार्डवेयर होगा, एंड्रॉयड ट्वेल्व होने वाला है, बेंचमार्क स्कोर्स सिंगल कोर फाइव नाइन्टी वन और मल्टी कोर सेवनटीन सेवेंटी वन के निकल कर आते हैं। That mean कि जो ए सेवेंटी वन है वो आपको कहीं जुलाई एंड या अगस्त में, पाँच चार पाँच महीने का ये सीरीज़ में गैप होता है हमेशा। ए नाइन्टी सिक्स तो बहुत बुरे तरीके से फ्लॉप हुआ है, बट यहाँ पर अभी इसके डिस्प्ले वगैरह के बारे में पता नहीं है। बहरहाल ए सेवेंटी सेवन में अगर Pakistan में लॉन्च होता है, अब तो फाइव जी का ट्रेंड ही बन रहा है, तो ये वाला हार्डवेयर जो है डायमेंसिटी एट टेन वाला हार्डवेयर जो है वो आपको देखने को मिलेगा और ये फ़ोन जुलाई एंड या आपको जाके अगस्त स्टार्ट में देखने को मिल सकता है। अब अपनी अगली tech bol chal की बात करते हैं तो भाई ये xiaomi group से निकल कर आती है और xiaomi फिलहाल इंपोर्टेड फ़ोन Pakistan की मार्केट में कोई लॉन्च नहीं कर रहा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि इंपोर्ट बैन है दो महीने के लिए, जिसमें जून और जुलाई का महीना आता है। अगस्त के महीने में आपको पोको का F4 मिल सकता है और प्रोबेबली xiaomi 12T series का फ़ोन Pakistan की मार्केट में मिल सकता है। अब इन दो महीनों में xiaomi group सिर्फ Redmi 10A और 10C को ही लॉन्च करेगा। 10A आपको प्रोबेबली जून में मिले और 10C जो होगा ये आपको मिलेगा अराउंड कुछ जुलाई के फर्स्ट वीक में। और हाँ, ये चीज़ मैं क्लियर कर देता हूँ कि ये इंपोर्टेड नहीं होगा, ये मेड इन Pakistan होने वाले हैं। ऑलरेडी Redmi Note 11 Pakistan में असेंबल होना स्टार्ट हो गया है। यही वो रीज़न है कि इसकी प्राइस ज़्यादा नहीं बढ़ाई गई, बस दो हज़ार रुपये का इंक्रीज मिला है। बट अगर आप स्टिल Redmi Note 11 को जो है कंसीडर करते हैं बाय करने में, क्योंकि मुझे लगता है कि चालीस हज़ार रुपये की रेंज के अंदर यही फ़ोन आपको AMOLED ninety hertz refresh rate जो है ऑफर कर रहा है, बाकी कोई फ़ोन ऑफर नहीं कर रहा। तो इसका मैं आपको अच्छा डिस्काउंटेड लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, तो आप वहाँ से जो है वो कंसीडर कर सकते हैं। वेल xiaomi group की तरफ से poco F4 जो है वो आपको जाके कहीं अगस्त के महीने में मिलेगा और ये एक रीब्रांडेड फ़ोन होगा K40S का, जहां पर स्नैपड्रैगन 870, 120 हर्ट्ज का एमोलेड पैनल, रियर पर 48 मेगापिक्सल विद OIS वाला कैमरा आपको जो है वो देखने को मिल सकता है। तो अगस्त तक आपको F4 का वेट करना पड़ेगा। तो भाई ZTE को भी न्यूज़ में ले लेते हैं, क्योंकि ZTE जो है ना वो अपने जुलाई अगस्त में कुछ लाइनअप वीटा सीरीज के Pakistan की मार्केट में लॉन्च करने का प्लान रखता है। ऑल्दो अगर इंपोर्ट्स खुल गई, क्योंकि इनकी भी फैक्ट्री अभी तैयार नहीं है। ZTE ने V40 Vita जो है वो यूनिसॉक सिक्स टी सिक्स जीरो सिक्स के साथ मलेशिया की मार्केट में लॉन्च कर दिया और ये फ़ोन भी Pakistan की मार्केट में आ सकता है। Four G B, one two eight G B, six G B, one two eight G B के दो वेरिएंट्स हैं। साथ के साथ यहाँ पर एक नॉच वाला डिस्प्ले है, बट नॉच जो है वो Samsung टाइप के इन्फिनिटी यू वाली टाइप की डिस्प्ले है, जहाँ पर सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस का L C D panel seven twenty P pixels के साथ नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट लेके आता है। और जो अराउंड प्राइस है वो हंड्रेड एंड थर्टी सेवन डॉलर है, मतलब सौ डॉलर से अराउंड ही है, तो यहाँ पर टैक्सेशन ज़्यादा नहीं लगेंगी। आ, बाकी कुछ ये बताया जा रहा है कि यहाँ पर जो बैटरी है वो छः हज़ार एम एच की मिलेगी, बाईस हज़ार या पाँच वाट की जो है फास्ट चार्जिंग रखी गई है। और उसके अलावा आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा और रियर पर 48 मेगापिक्सल का सेल्फी सेंसर। इससे पहले भी हम लोग वीवो वीटा वी थर्टी को कवर किया हुआ है। ये फ़ोन अगर पाकिस्तानी मार्केट में आता है तो आपको कहीं बीस से पच्चीस हज़ार के अराउंड पाकिस्तानी मार्केट में मिल सकता है। तो राइट now ZTE की तरफ से यही मॉडल है और मुझे ये लगता है कि ZTE जो है ना वो जुलाई में अपने जो अंडर डिस्प्ले वाले फ़ोन है जुलाई एंड पर अनाउंस करेगा Pakistan में, क्योंकि जब तक ये इंपोर्ट बैन नहीं हटेगा तब तक कोई मामला जो है वो सीधे होने वाले नहीं है। और ये वाली tech bol chal हमारे इंटरनेशनल यूज़र, उन लोग यूज़र्स के लिए है जो कि सऊदीया, दुबई कहीं ना कहीं से हमें देख रहे होते हैं। भाई पिक्सल 7 का इंतज़ार कर लेना, क्योंकि लाइव इमेजेस कुछ डेमो यूनिट्स के सामने आ गए हैं। और इस दफ़ा पिक्सल कहता है कि हम अपनी सेवन सीरीज़ में top of the line four N M fabrication process वाला हार्डवेयर जो कि Samsung के कोलैबोरेशन से बन रहा है वो वाला प्रोवाइड करेंगे, जो कि इस टाइम एंड्रॉइड का सबसे फास्टेस्ट चिपसेट होगा।
पहले इससे पहले हम लोगों ने रियर इमेजेस जो लॉन्च इवेंट पे थे वही देखे थे। इस दफ़ा फ्रंट पर पंच होल सेंटर में नजर आ रहा है और एक रूमर्स ये भी आ रहे थे कि ये डुअल पिल शेप में आ सकता है, जैसा कि एप्पल जो है वो अपने डिस्प्ले देने वाला है, जहां पर एप्पल के रूमर आ रहे हैं कि सामने एक साइड पर एक पिल शेप कटआउट होगा और एक सेंटर पंच होल कटआउट होगा। बट google pixel का फिलहाल सेवन का ये वाला डिस्प्ले है जो कि सामने आया है, प्रोटोटाइप का सेंटर पंच होल कटआउट है। बाकी क्या स्पेसिफिकेशन होती हैं ये तो इन अगस्त ही पता लग पाएगा। लास्ट not the least, बहुत बोरिंग वाली tech bol chal थी, लेकिन ये Pakistan की आ, कुछ लोकल इंडस्ट्री में से काफ़ी सारी खबरें सामने आ रही, तो हमने कहा क्यों ना आप लोगों को अपडेट कर दिया जाए। बाय the way, आपको इनमें से कौन सी जो है वो tech bol chal बेटर लगी है, ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। रियलमी की तरफ से ये tech bol chal है। रियलमी ने रिसेंटली अपना सी थर्टी फाइव लॉन्च किया है और ये वाहिद फ़ोन है जो मुझे लगता है कि अपने डिज़ाइन की वजह से मार्केट में मिल नहीं रहा। और मैं आज मार्केट में गया तो मैंने पूछा हाँ भाई क्या रिस्पॉन्स है, इवन कॉल पे भी काफ़ी सारे जो हैं दोस्तों के साथ बात हुई Realme C35 के बारे में, तो कहते हैं भाई ये hot selling Mate ten Lite Huawei का एक फ़ोन आता था, उसके बाद ये सबसे हॉट सेलिंग फ़ोन बन गया है। मैंने रीज़न पूछा तो कहना कहते हैं कि जी पाकिस्तानी अवाम जो है ना वो एहसास कमतरी का बहुत शिकार है, उनको तीस बत्तीस हज़ार रुपये में एप्पल जैसा डिज़ाइन मिल रहा है और अनफॉर्चुनेट रियलमी ने जितने भी दोस्तों के साथ काम किया उन्होंने मार्केट ही इसको जो है ना वो एप्पल के डिज़ाइन के साथ किया है। तो मैं ये कहना चाहूँगा भाई कुछ थोड़ी सी रिसर्च कर लिया करो। तीस पैंतीस बत्तीस हज़ार रुपये अमाउंट होती है, बहुत बड़ी अमाउंट होती है। चार जी बी एक सौ अट्ठाईस G B I P S panel with nine without ninety hertz refresh rate, कोई भी रिफ्रेश रेट नहीं है, सिक्सटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है। फ़ोन का कैमरा इतना अच्छा नहीं है, हार्डवेयर कैपेबल नहीं है, तो आप कैसे कह सकते हैं कि फ़ोन वैल्यू फॉर मनी है? सिर्फ डिज़ाइन को चाटना नहीं है। तो प्लीज़ आप लोग यूज़र भी आप थोड़ी सी रिसर्च कर लिया करो। अगर आप लोग इस तरह के काम करोगे ना तो फिर भाई इस तरह की प्रोडक्ट ही बिकेंगी। फिर हमारी वीडियो के नीचे आके ये मत कह देना कि जी आपने सही नहीं बोला, सच नहीं बोला, झूठ नहीं बोला। हम तो अपनी जगह जो है ना आज पब्लिकली बात कर रहा हूँ भाई, ऐसी बात नहीं, हम तो अपनी जगह जो है वो सीधी बात कर देते हैं। खैर रियलमी की तरफ से एक और न्यूज़ ये है कि realme 9 4G जो होगा वो आपको अराउंड बीस जून के अराउंड मिलेगा। और अगर हम Realme C35 की प्राइस के बारे में बात देखें और बाकी जो प्राइसेस कुछ इंक्रीज़ कर दी हैं रियलमी ने, जहाँ पर GT Master Edition की प्राइस को भी इंक्रीज़ कर दिया और, और भी फ़ोन जो अवेलेबल थे इंक्रीज़ कर दिए, सिर्फ realme 9 Pro Plus की इंक्रीज़ नहीं किए। अब बाकी चीज़ों को देखें तो आप पचास हज़ार रुपये से नीचे realme 9 4G को एक्सपेक्ट मत कीजिएगा। स्नैपड्रैगन 680 वाला हार्डवेयर जो है वो Pakistan की मार्केट में आने वाला है। बाकी स्पेसिफिकेशन जब फ़ोन आएगा ना एग्जैक्टली तभी मैं बात आपको बता पाऊंगा। सो ये थी आज की tech bol chal. Thank you so much, आप लोगों ने हमें इतना टाइम दिया। सो आज की वीडियो में इतनी ही, मुलाकात होगी नई वीडियो में किसी नई अनबॉक्सिंग, किसी नए रिव्यू, किसी नए कंपैरिजन के साथ। तब तक मुझे दें इजाज़त। मैं हूं अली अब्बास mastech से, Pakistan पाइंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।